हाई दोस्तों विल्कम बैक टू दे चटपर टोई टीवी मैं आज आपके लिए लाया हूँ इस वाले military toy set की मैंने already full unboxing video बना के रखी हुई है अगर आपने अभी तक नहीं दिखिये तो link आपको नीचे description में मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप देख सकते हो इस वाली का भी मैंने full unboxing video बना के रखा हुआ इसका भी link आपको नीचे description में मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप full unboxing video देख सकते हो ये रही दोस्तों मैंने इसे कली purchase किया है इसका price है 600 रुपीस तो हम आज इसकी unboxing करेंगे और इन तीनो military toys का comparison भी करेंगे देख लेते हैं कौनसा वाला जबरदस्त है तो चलिए दोस्तों फटाफट से ऐसी की कर लेते हैं unboxing तो दोस्तों से पहले आपने अभी तक चटपटर टीवी को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe करेंगे न साथ में bell icon भी दबा देना और all notifications को भी on कर देना ताकि मैं जबी भी नई इसने हटा देता हूँ cover को मैं यहां से तो हमें पहले मिल जाता है guys एक इतना बड़ा वाला grenade आप देख सकते हो प्लास्टिक का बना हुआ है दोस्तों यह वाला grenade आप चाहे तो इसकी pin भी इस तरह से हटा सकते हो खीच कर फटेगा नहीं guys यह और दोस्तों यह है एक pistol तो इसके अंदर शायद batteries नहीं डाल सकते है दोस्तों आप देख सकते हो बहुत ही fast काम करती है यार यह pistol इस तरह से बहुत ही कमाल की quality है guys इस वाली pistol की भी और यह है एक badge military का badge और यह रहा एक compass यह रही guys एक धमाकेदार gun आप देख सकते हो दोस्तों इस तरह की gun आपने PUBG में भी दीखियोगी अगर आपको इसका नाम पता है तो नीचे comment में फटा फट से लिख देना guys तो इसे इस तरह से यूज करते है दोस्तों आप देख सकते हो वाव बिना battery के चल जाएगी guys बहुत ही कमाल की gun लगी मुझे यह आपको इस military का role play game खेलना चाहते हो तो यह कमाल का set है एकदम तो यहाँ पर देख सकते हो एक whistle भी मिली है हमें इसके साथ तो चलिए इस सारे set को side में रख लेते हैं मैं आपको दूसरा set भी बता देता हूँ तो यह रहा हमारा next military toy set यहाँ पर लिखा है operation flashpoint weaponry और यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों light troop super arm forces weapons वाव तो चलिए इस सारी चीज़े मैं आपको इसके अंदर से भी निकाल के बता देता हूँ फटा फट से यह उपर मिल जाती है हमें AKM वाव क्या amazing आवाज आ रही यार इसके अंदर से तो यह भी बिना battery के चलती है guys आप देख सकते हो just आपको इस तरह से full करना होगा और यह इस तरह से काम करना start कर देती है तो और क्या मिला है इसके अंदर देख लेते हैं चलिए फटा फट से यह है एक pistol यह pistol भी बहुत जबरदस quality की है guys आप देख सकते हो बहुत ही बड़िया तरीके से काम कर रही है आप चाहे तो इसके अंदर यहाँ पर batteries भी डाल सकते हो तीन batteries आ जाती है इसके अंदर और यह sound भी करना start करीगी आप जब इससे shoot करते हो तो और कौन सी वाव दोस्तो यह देख सकते हो इस pistol को hold करने के लिए यहाँ पर हमें मिला है pistol holder तो इसे किस तरह से रखते हैं यार ओके देख सकते हो दोस्तों आप अपने pocket में भी लगा सकते हो इस तरह से और इस तरह से निकाल कर इस तरह से shoot भी कर सकते हो इस gun को तम कमाल की चीज लगी यार मुझे तो तो इसे भी रख देते हैं साइड में एक grenade मिला है same to same बहुत ही अच्छी quality का है एक water bottle भी मिली है दोस्तों वाव एक same to same compass भी मिला है इसके अंदर एक whistle भी मिली है यहाँ पर हमें और दोस्तों यह देख सकते हो यह रहा एक police का badge वाव भी मज़ा आ गया यार और अभी मैं आपको तीसरा वाला भी हमारा set बता देता हूँ तो यह रहा दोस्तों हमारा सबसे बड़ा military toy set और यहाँ पर देख सकते हो लिखा है modern weapon, military force वगेरा वगेरा धेर सारी चीजें लिखी वी है इसके उपर तो चलिए इसे भी मैं आपको open करके बता देता हूँ फटा फट से दोस्तों आपने मुझे अभी तेक instagram पर follow नहीं किया है तो यार जल्दी से follow कर लेना मैं वहाँ पर भी बहुत ही amazing videos डालता रहता हूँ तो इसके अंदर हमें पहली चीज सबसे जब अर्दस चीज देखने को मिल जाती है ये west वाव देख सकते हो यहाँ पर लिखा है military और पीछे भी देख सकते हो इसे आराम से पहिन सकते हैं इस west को पूरा plastic का बना हुआ है guys बहुत ही अच्छा लग रहा है और एक water bottle भी मिल जाती है हमें इसके साथ और एक कमाल का mask भी मिल जाता है दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर तो इसे हटा देता हूँ मैं वाव यार ये आराम से मेरे चेहरे पर भी आ जाएगा देख सकते हो दोस्तों क्या जबर्दस mask दिया है इन लोगों ने यहाँ पर देख सकते हो एक strap भी दिया हुआ है इसे पहनने के लिए बहुत ही जबर्दस quality का mask लगा यार मुझे तो यह और वाव दोस्तों ये मुझे पता नहीं से क्या कहते हैं साइड में ओ वाव दोस्तों एक डागर एक डागर भी मिलता है मैं इसके साथ वाव भई पबजी में भी इसी तरह का एक डागर होता है यार मुझे डागर बहुत पसंद है पबजी के अंदर और देख सकते हो दोस्तों ये है कमाल की गन यार मुझे इसका नाम पता नहीं है अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट में फटा फट से बता दो दोस्तों ओ वाव गाईस अमेजिंग ये तो आवाज भी करती है और लेजर लाइट भी आ रही है गाईस इसके अंदर से वा यार मज़ा आ गया तो इसे भी रख देता हूँ मैं साइड में और छोट चुटकु सा ग्रेनेट भी मिला है गाईस हमें आप देख सकते हो कितना चोटा ग्रेनेट यार लोगने और एक चीप क्वालिटी की वाज भी दी है एकदम बक्वास क्वालिटी है गाईस इसकी एक विजल भी मिल जाता है हमें और गाईस ये बॉक्स आप देख सकते हो यहाँ पर एक कमाल की चीज भी दी है लोगने पूरा मैप दिया हुआ है वार का मैप इस बॉक्स के अंदर यहाँ पर आप कोई गेम खेल सकते हो देख सकते हो यहाँ पर टैंक्स है यहाँ पर सारी military की vehicles खड़ी हुई है कमाल का map भी दिया हुआ है इन लोगों ने यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इस military set का price था 1000 रुपीस अगर गाईस आप इसे भी अच्छा military toy set या police toy set खरीदना चाहते हो तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इन दोनों का भी मैंने comparison फुल वीडियो डाल रखा है आप चाहे तो जाकर देख सकते हो इसका price था guys जब मैंने इसे purchase किया था 600 rupees इसका भी buy link आपको नीचे description ने मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप buy कर सकते हो दोस्तों आप देख सकते हो इस तरह के plastic के suitcase के अंदर आ जाती है इसकी सारी चीज़े और दोस्तों इसकी खास बात मैं आपको बताता हूँ देख सकते हो बहुत ही कमाल की quality के चीज़े मिलती है guys इसके अंदर एक gun मिल जाती है एक watch मिल जाती है एक binoculars एक walkie-talkie और ये है कमाल की चीज़ दोस्तों देख सकते हो एक compass भी मिल जाता है बहुत ही जबरदस्त quality का इस साथ आप देख सकते हो एक police का card भी मिल जाता है आपको बहुत ही अच्छा card है यार आप यहाँ पर आपका नाम लिख सकते हो photo भी लगा सकते हो एक granite भी है एक dagger भी है और goggles भी दिये हुए है यहाँ पर मैं आपको दूसरा set भी बता देता हूँ फटा फट चलिए यहाँ पर भी देख सकते हो गाईस कितना बड़ा police का set है यहाँ पर लिखा है police इसका price था 1200 रुपीज गाईस तो यह भी देख सकते हो कितने बड़े suitcase के अंदर आ जाता है इसके अंदर यहाँ पर एक बहुत ही जबरदस्त वाली machine gun मिल जाती है और यहाँ पर देख सकते हो एक torch light है एक binoculars है goggles है और एक whistle है यहाँ पर और दोस्तो यह रहा एक card इसमें कमाल की चीज भी मिल जाती है दोस्तो आप देख सकते हो यह है एक handcuff और इस handcuff को खोलने के लिए आपको keys भी मिल जाती है इतनी छोटी सी keys आप चाहे तो इस handcuff को यहाँ पर लगा कर खोल भी सकते हो है ना guys कमाल की चीज और दोस्तो यह देख सकते हो एक बहुती भेंकर वाली dagger भी मिल जाती है इसके साथ बहुती जबरदस quality है यार इसकी और यह इस तरह से चमकती भी है नाइट के टाइम बहुती जबरदस लुक आता है यार इस dagger का तो देख सकते हो दोस्तों बहुती कमाल की लगी यार यह तो मुझे तो दोस्तों जैसे आप सभी को पताई होगा हमारी चानल पर जो भी अच्छे कमेंट्स करते हैं और हमारी वीडियो पर लाइक करते हैं उन्हें देते हैं हम शाउट आउट तो चलिए देख लेते हैं कल वाली वीडियो पर किसने किसने लाइक किया है और कमेंट्स किया है उन्हें दे देंगे shout out उसके बाद में guys मैं आपको बताने वाला हूँ इन सारे military toy sets और police toy sets में से आपको कौन सा वाला purchase करना चाहिए तो दोस्तों कल हमने दो वीडियोस डाली थी ये थी सवेरे वाली वीडियो boom fun with science और guys ये शाम को मैंने कमाल की वीडियो डाली तो दोस्तों इन दोनों ही वीडियोस पर कल हमें बहुत ही कमाल के comment मिले थे यार तो उन सारे comments में से मैंने 40 लोगों के नाम पिक किये हैं तो उनका नाम अभी मैं लेने वाला हूँ तो दोस्तों अगर आपका नाम उसमें नहीं आता है तो और बिलकुल भी निराश मत होना आप कीजिए इस वाली वीडियो पर like नीचे कीजिए एक बड़िया वाला comment मैं आपका नाम जरूर से लेने के लिए कोशिश करूँगा अगली वाली वीडियो में तो चलिए उनके नाम देख लेते हैं guys अभी उन्हें दे देंगे shout out और दोस्तों मैं आपको लेने वाला हूँ पहला नाम है याँ पर समरिदी सेट आयूष मौमी बेगम जितेंद्र बलवानी अभी रूप किलर किंग नंद किशोर भवानी कुपिली फयाज हुसेन मुस्तफा मुशी लहर शर्मा पार्था गोश पिंकी कपूर संजीव कुमार नायर अनमय तपासी भ हर्ष स्रैनी, कपिला समाल, वैदिक राजपूत, चांद अहमद, ब्रमदेव गुपता, यामक, कार्तिक, समसे नारा बेगम, अशोक मिश्रा, बिबूती बीजे, संगीता, डियस गेमर, खालिद सिद्धिगी, आयूष, अफशान नास, गेमिंग वर्ड आर्यन, पुर्ष तम सिंग, थांक्यू दोस्तों, इतने जबर्दस कमेंट करने के लिए, आप लोगों का, तो गाइस, आपका नाम इस लिस्ट में नहीं आता है, तो यार, मैं आपको दिल से सौरी कहिना चाहता हूँ, आप जरूर से इस वाली वीडियो पर कमेंट कीजिए, और लाइक भी क मैं आप सारे लोगों के नाम लेने के लिए कोशिश करूँगा, नेक्स्ट वाली वीडियो में, तो दोस्तों, अभी मैं आपको बता देता हूँ, इन सारे military toys और police toy sets में से आपको कौन सा वाला purchase करना चाहिए, ये देख सकते हो दोस्तों, ये तीनों toys की quality थोड़ी सी cheap है य तो गाइस इन तीनों में से आप buy करना चाहते हो, तो दोस्तों इस वाले को जरूर से buy करना है यार, क्यूंकि इसके अंदर बहुत ही unique सी चीज़ें दी गई, आप देख सकते हो, एक AKM और एक pistol और इसका pistol का holder भी बहुत ही कमाल का है गाइस, और इसके अंदर आपको यहाप इसमें देख सकते हो दोस्तों, एक कमाल का मास्क भी मिल जाता है, और military की west भी मिल जाती है, और एक जबरदस्त आवास करने वाली gun भी मिल जाती है दोस्तों आपको, दोस्तों आप कुछ unique सी और बहुत ही अच्छी quality की चीज़े buy करना चाहते हो, तो यह देख सकते हो दोस् क्यूंकि इसके अंदर देख सकते हो, बहुत ही जबरदस्ती गन मिल जाती है में इसके अंदर, और handcuffs बहुत ही complete police का set मिल जाता है, और इसकी plastic briefcase की quality भी देख सकते हो, दोस्तों बहुत ही जबरदस्त दी गई है, तो दोस्तों आपको इन सारे sets में से कौन सा वाला set पसंद नीचे comment में ज़रूर बताना, आपको मेरा काम पसंद आया, आप अगर मुझे support करना चाते हो, तो please इस वीडियो पर ज़रूर से like कर देना दोस्तों, नीचे comment भी कर देना, तो आज की वीडियो यहीं पर होती है, घता मिलता हूँ आपसे मैं next वाली वीडियो में, और कुछ धमा के दार टॉइस लेकर तब तक के लिए, बाई दोस्तों